Mumbai में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसमें कि एक निवेश सलाहकार हैं, वो अचानक से लापता हो गए हैं। उनका नाम है अंबर दलाल। उनका परिवार तो परेशान है ही है जो दिख रहा है या फिर वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन परेशान हैं वो निवेशक जिन्होंने उनके पास अपने जीवन भर की जमा पूंजी जमा कर रखी थी दो प्रतिशत ब्याज यानी रिटर्न के लालच में। ऐसे बताया जा रहे हैं कि तकरीबन 400 से 500 करोड़ रुपए जो है कि उनके पास निवेश थे, वो अब लोगों के फंस गए हैं और 400-500 के करीब लोग हैं जिनके की जमा पूंजी फंस चुकी है। अब सभी परेशान हैं कि अंबर दलाल मिलें तो उनके पैसे मिले। ऐसे ही एक निवेशक और पीड़ित हमारे साथ हैं जो कि फिल्मों में आर्टिस्ट हैं, डबिंग आर्टिस्ट भी हैं और थिएटर आर्टिस्ट भी हैं, दीपक शर्मा जी। सर, अंबर दलाल जहां आपने निवेश किया था वो तो अब लापता हो गए हैं, मिल नहीं रहे हैं। आपने कैसे, किसके जरिए मुलाकात हुई उनसे और कितना निवेश किया था और अब क्या स्थिति है?
देखिए, मैं तो मेरे एक रिलेटिव हैं, पहचान के हैं मेरे, उन्होंने ऑलरेडी निवेश किया हुआ था पिछले बारह चौदह साल से, वो वहाँ पर उनको पैसा भी बराबर आ रहा था। तो मैं एक्चुअली शेयर मार्केट में भी कुछ पैसा लगाता हूँ, तो उन्होंने एक दिन मुझे कहा कि क्योंकि मैं प्रॉपर हैंडल नहीं कर पा रहा था मेरा शूट का या थिएटर का जो प्रॉपर काम रहता है, तो उस वजह से मैं प्रॉपर देख नहीं पा रहा था। तो उन्होंने मुझे सलाह दी कि ये अंबर दलाल के पास हमने पैसा लगाया हुआ है, तुम्हें अगर ज़रूरत है लगा लो, दो परसेंट तुमको जो है वो लमसम आ जाया करेगा। तो मैं मिला, मिल के मेरे को लगा कि ठीक है, मैंने पूरा सर्वे किया, वो सब चीज़ें ठीक लगी मुझे, और मैंने उनके पास स्टार्टिंग में मैंने टेन लैक्स लगाया था और प्रॉपर मेरे को इंटरेस्ट भी आ रहा था।
कब से?
फोर्टी फाइव डेज़ बाद शुरू हो गया था आना, जब मैंने पैसा, मैंने दो हज़ार बीस में,
नहीं, आपने निवेश कब किया था? और और उसके बाद से अब तक आ रहा था?
हाँ, अब तक पैसा आ रहा था मुझे। और उसके बाद फिर मैंने और पैसा लगाया, और पैसा जैसे मेरे पास पैसा आता गया मैं उनके पास लगाता गया। कुछ पैसा कभी-कभी मुझे विड्रॉ करना होता था, जैसे मुझे ज़रूरत पड़ गई दो चार पाँच लाख लेना है उनसे, तो एक मेल करना पड़ता था, मैं उनको मेल करता था, फोर्टी फाइव डेज़ बाद अकाउंट में पैसा आ जाता था।
तो अब तक आप कितना निवेश कर चुके थे?
मैं फोर्टी के आसपास कर चुका था और अट्ठारह तक मैं ले चुका था वापस। तो अभी मेरा बाईस लाख रुपया उनसे लेना निकलता था, जिसका मैंने उनको मेल किया था, मैंने उनसे बात भी की थी, उनके जो एडमिन है उनसे भी कहा था, उन्होंने मुझे ओके भी भेजा था और मेरे को सोलह तारीख को ही, सोलह मार्च को मुझे वो पैसा मिलना था, मिलना था।
अच्छा, हाँ हाँ, सोलह को पैसा मिलना था आपको, और वो लापता कब हो गए?
चौदह तारीख को ही वो मिसिंग हो गए, वो गायब हो गए।
दो दिन पहले। हाँ,
एक्चुअली दस तारीख को पे आउट आता है उनका, जो इंटरेस्ट का पे आउट होता है वो आना था, वो जब नहीं आया तो चार
तो कुछ चेक वगैरह दिया था उन्होंने? सोलह कैसे पैसा कैसे आना था?
या उन्होंने ये चेक दिया हुआ था, उन्होंने ये चेक डालना था मुझे जी।
अच्छा अच्छा, ये चेक है।
बाईस लाख का, बट इसमें तारीख तो नहीं है।
बाईस लाख का ये चेक तारीख इसलिए नहीं है क्योंकि मैं कब पैसा मांगूंगा कब, ये तो मेरे पे डिपेंड करता है, और इसकी वैलिडिटी जो चेक की छः महीने की होती है, तो इसलिए वो तारीख नहीं डाली थी उन्होंने।
तो अब तो वो लापता हो चुके हैं।
जी
तो कुछ लिखा पढ़ी थी आप लोगों की? क्योंकि अगर पुलिस में एफआईआर हो रहा है, केस हो रहा है, तो कुछ तो दस्तावेजी सबूत चाहिए।
जी, ये उन्होंने एक ही लिखा पड़ी थी, ये उन्होंने एक एफिडेविट बना के दिया हुआ था, एमओयू था, ये बना के उन्होंने दिया हुआ था।
अच्छा, इस तरह के एमओयू बनाए उन्होंने सभी निवेशकों से।
जी, ये सभी निवेशकों के साथ उन्होंने ऐसे ही किया हुआ था, प्रॉपर बनाया हुआ था, जिसमें इन्होंने उन्होंने वो भी डाला हुआ है कि रिस्क फ्री आपको जो है।
अच्छा अच्छा, यहाँ पर है रिट्स कंसल्टेंसी सर्विसेज उनके कंपनी का नाम है, और यहाँ पर है that the funds invested in the commodities futures market are invested to yield risk free returns.
जी।
जबकि हम ऐड भी देखते हैं तो उसमें लिखा रहता है mutuals and share markets are subjected to market risk.
जी,
तो ये तो रिस्क फ्री था, लेकिन अब तो रिस्क हो गया।
अब तो सर रिस्क ही रिस्क हो गया, बाकी तो और कुछ भी नहीं है। और रिस्क भी कहाँ है अभी, तो मुझे ऐसा लगता है कि डूब ही चुका है वो, मतलब वो हमारी तरफ से वो फ्री हो गए।
तो आप ऐसे कितने लोग होंगे आप जैसे लोग, जैसे आपके तो जमा पूंजी चली गई, पूरा परिवार का या जीवन यापन की जो बातें होती कि सब जमा पूंजी तो वहीं जमा रही होगी, तो अब तो खर्चा चलना या फिर आगे क्या करना एक सवाल पैदा हो गया होगा।
मुश्किल तो आ गई है सर,
तो ऐसे कितने लोग होंगे आप जैसे लोग?
बहुत हैं सर, करीब करीब सात सौ आठ सौ लोगों के तो आ, मेरे पास डिटेल है। मैंने
तो आप चूंकि फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, तो क्या फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े लोग काफ़ी लोग हैं?
हम्म काफ़ी लोग जी, अन्नू कपूर जी हैं और अभिनेता, हाँ जी, एक्टर अन्नू कपूर जी।
कुछ नाम बता सकते हैं? अभिनेता अनु कपूर की बात करो।
और सुनने में आया था, जो कंफर्म नहीं है, दिलीप छाबड़िया का भी पैसा लगा हुआ है। तो और भी हैं बाकियों का आ, वो हैं अचला नागर जी हैं जो पुरानी राइटर हैं, हाँ बुज़ुर्ग हैं काफ़ी, उनके बेटे हैं सिद्धार्थ नागर।
अच्छा,
तो इस तरह काफ़ी लोगों का पैसा लगा हुआ है।
और सभी इस तरह से परेशान हो गए अभी। तो आप लोगों ने कोई शिकायत वगैरह की, एफआईआर हुआ, कुछ हुआ?
हमने ओशीवारा में एफआईआर की है और ओशीवारा पुलिस ने जो है अभी ईओडब्ल्यू में ट्रांसफ़र कर दिया है, क्योंकि अभी ये काफ़ी बड़ा करीब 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 ये बारह सौ करोड़ रुपए का घपला है जी, जो अभी तक हमको पता चला है।
अच्छा, तो ये लापता कब हुए?
और चौदह तारीख को
चौदह को। तो उसके बाद घर वाले क्या कहते हैं? उनके घर वाले यहाँ मुंबई में हैं या नहीं?
जी, पूरा परिवार मुंबई में है, उनके बुज़ुर्ग माँ बाप यहीं पर हैं, उनके तीन फ्लैट हैं एक फ्लोर पर विंडरमेयर में, और एक में माँ बाप रहते हैं, एक में स्टाफ रहता है और एक में वो पूरा परिवार रहता है।
हाँ, अच्छा,
और जो परिवार है उनका बेटा जिसने ये मैसेज भेजा था कि पापा मिल नहीं रहे हैं, वो आ,
अच्छा,
मतलब वो कहता है मैं भी परेशान हूँ, मैं ट्रॉमा में हूँ, मेरा परिवार ट्रॉमा में है। उनकी जो वाइफ है उनका ऑपरेशन हुआ लीलावती में चौदह तारीख से पहले, यानी कि तेरह तारीख बारह तारीख को वो एडमिट थी वहाँ पर, और चौदह तारीख को भी वो एडमिट थी जब हम रात को वहाँ पर गए हैं। तो इवन वो ऑपरेशन थिएटर के बाद तुरंत बाद ही वो गायब हो गए साढ़े दस बजे जो चौदह तारीख सुबह, और उसके बाद से अब तक उनका कुछ पता नहीं है कि वो उनकी गाड़ी कहाँ है। वो गाड़ी सियास गाड़ी से गए थे, वो गाड़ी भी नहीं मिल रही, वो भी नहीं मिल रहे।
उनके घर वाले परेशान होंगे?
हमसे ज़्यादा तो नहीं होंगे सर।
क्या लगता है, आप लोगों ने बात की उनसे, क्या कहना है उनका?
सर मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। मुझे लगता है कि घर वाले भी शायद मिले हुए होंगे। ये एक पूरा कॉन्स्पिरेसी थी, प्लानिंग थी उनकी, क्योंकि वो जिस तरह से वहाँ बातें हो रही थी, क्योंकि अगले दिन अन्नू कपूर जी ने एक मीटिंग रखी थी जो हम लोगों ने छः सात सौ लोग थे, क्योंकि हम लोग सब जानना चाहते थे कि कौन-कौन लोग हैं। अभी तक हम में से किसी को नहीं पता था कि वो इतना बड़ा इन्वेस्टर उनके पास इन्वेस्ट पहुंच चुका है।
जी।
तो ये तो उस दिन जाके पता चला जब सबने एक डिटेल में लिखना शुरू किया कि मेरा इतना पैसा, मेरा इतना पैसा, मेरा इतना पैसा करके, तो पता चला कि बारह सौ करोड़ तो वहीं पर ही बन गया था।
वो तो और ज़्यादा भी हो सकता है।
ज़्यादा भी हो सकता है। तो उन, लेकिन उनके परिवार में अब वो, वो तो कूल हैं ऐसा ऐसा।
अच्छा,
देखिए अब वो ढूंढ रहे हैं, वो ओशीवारा पुलिस स्टेशन जाके बैठ रहे हैं, वो उतना तो उनको करना ही पड़ेगा।
तो जिम्मेदारी भी ले रहे हैं?
जिम्मेदारी कुछ नहीं ले रहे, बल्कि उनके बेटे ने हमसे ये कहा था कि अगर आप लोग कूल रहेंगे प्लीज़, मैं वो स्टाफ को और उनका जितना भी, पहले वो बोला मैं एक्सेस नहीं कर सकता, जबकि कुछ लोगों का कहना है, इवन मेरी वाइफ का भी कहना है कि अंबर ने ये कहा था कि मैंने एक दिन सवाल किया था कि इन केस अंबर को अगर कुछ हो जाता है तो हमारे पैसे का कौन माई बाप, तो ए, मेरी वाइफ ने पूछा था तो उन्होंने बोला मेरा बेटा संभालता है, ये पहले की बात है।
अच्छा। जी, ये पहले की बात है। आप क्या कह रहा है बेटा?
और बेटा कह रहा है कि मेरे पास एक्सेस नहीं है, मेरे पास ऐसा कुछ नहीं है, और वो कह रहा है मैं देख रहा हूँ।
अच्छा।
लास्ट उसने एक ग्रुप फाउंड किया था जिसमें मैं आपको मैसेज दिखा सकता हूँ। लास्ट उसने मैसेज भेजा कि मैं पापा के, क्योंकि हम लोग क्या चाहते थे कि अगर पैसा कमोडिटी में या शेयर्स में लगा हुआ है तो पैसा सेफ है, अगर, अगर दस परसेंट लॉस हुआ है, बीस परसेंट लॉस है, इवन फिफ्टी परसेंट भी लॉस हुआ है तो फिफ्टी परसेंट एटलीस्ट हम लोगों को वापस मिल जाएगा करके।
हम्म, बिल्कुल।
बट वो करते करते अचानक से वो डिस्कनेक्ट हो गया, वो, वो भी अब हमारे संपर्क में नहीं है।
नहीं तो अब ये जो बाईस लाख का चेक है आप डाल सकते हैं ना, हो सकता है पैसा हो तो मिल जाएगा आपको।
सर मैं गया था डालने, वहाँ पचास हज़ार रुपया पड़ा हुआ था बस।
अच्छा, बस इतना ही है। तो अभी एफ आई आर हुआ है, पुलिस ने क्या किया है, मामला कहाँ तक पहुँचा, कुछ बताया?
पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है और ईओडब्ल्यू पे चला गया है हमारा केस, और सचिन कदम करके हैं कोई, और उनके पास जो मुझे अभी तक पता चला है उनके पास है ये केस। उन्होंने आज चार बजे तक, बीस तारीख, बीस मार्च चार बजे तक उन्होंने बोला है कि मैं अपडेट देता हूँ, और अब हम इंतज़ार कर रहे हैं चार बजे का कि वो क्या अपडेट देते हैं कि अंबर दलाल कहाँ है, क्या है स्टेटस, क्या है हमारे केस का। उनका कुछ वेट कर रहे हैं।
आपने अपने घर में खुद अक, अक, अकेले इन्वेस्ट किया था या कि और भी कुछ लोगों ने, कोई आपके परिवार में रिश्तेदार?
जी, मेरे परिवार के भी कुछ लोग हैं जिन्होंने इन्वेस्ट किया था।
अच्छा, अब सब परेशान हो गए।
जी।
तो अब पूरी उम्मीद पुलिस पे है आप लोगों की, क्योंकि परिवार ने तो हाथ ऊपर कर दिया, आप कह रहे हैं।
बिल्कुल। जी जी जी। देखिए, अभी पुलिस, प्रशासन, सरकार और वही उसी पे ही है हमारी पूरी उम्मीद टिकी हुई कि, क्योंकि ऐसे घोटाले अक्सर होते रहे हैं, लेकिन अभी क्या है कि जब से मोदी जी आए हैं तब से तो चीज़ें जो हैं काफ़ी बदल गई थी। मैं ये मानता हूँ हमारी मिस्टेक थी, लेकिन
हाँ, क्योंकि दो परसेंट तो आरबीआई के रेगुलेशन में आता नहीं है।
जी थोड़ा हो
थोड़ा आप लोगों को कभी इन्वेस्ट करते समय थोड़ा सा कुछ लगा नहीं कि हो सकता है गलत हो, सही हो?
सर, ये तो लगा था मुझे कि कुछ ये गलत है, चौबीस परसेंट साल का नहीं मिलता है, लेकिन शायद कैलकुलेशन मेरी जो है वो ख़राब हो गई। मैं मुझे लगा कि मैं एक दो साल के लिए दे देता हूँ और उसके बाद अपना पैसा निकाल के इन्वेस्ट कर दूंगा। कुछ हर आदमी की कोशिश होती है सर कि कुछ ज़्यादा कमाए वो, अगर उसके पास पैसे से पैसा बनता है तो हर आदमी का, मेरा परिवार है, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मुझे सबको देखना है, आगे बढ़ना है, तो सब कुछ जानते हुए भी गलती हो गई।
जी जी। अब तो सब चीज़ पे सवालिया निशान लग गया है।
जी।
जी बताइए कि जैसे आप तो अभी यंग हैं, बहुत से बुजुर्ग लोग भी इसमें निवेश किए हैं जिन्होंने पूरी जीवन भर की जमा पूंजी लगाई होगी, क्योंकि अगर प्राइवेट में काम किए होंगे या फिर कुछ रोजगार होगा तो कोई पेंशन तो आता नहीं, तो इसी के सहारे उनका घर चल रहा होगा। अब जमा पूंजी भी गई, इंटरेस्ट तो खैर बात की बात है,
बहुत सारे लोग हैं सर, बुज़ुर्ग लोग हैं, विधवाएं हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनको, जिनके बारे में जो अभी मुझे पता चल रहा है कि उनका अब ये इस महीने का राशन भी घर में आ पाएगा कि नहीं आ पाएगा, क्योंकि उस पे आउट से वो लोग सब चीज़ें अपना सर्वाइव करते थे। और बहुत बुज़ुर्ग हैं, सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी साल की उम्र है उनकी, जिनके पास शायद कोई चारा नहीं है अभी उनके पास। तो इसलिए सरकार को इसमें दखल देना चाहिए, नोटिस में आना चाहिए सरकार के। और इसीलिए मैं आपके NDTV के माध्यम से भी बोलूँगा सरकार से कि प्लीज़ आप इसमें इंटरेस्ट दिखाइए और प्लीज़ किसी तरह इसको जो है सॉर्ट आउट कीजिए, क्योंकि बहुत बुज़ुर्ग लोग भी इसमें जो है सर्वाइव, वो सर्वाइवल क्या बोलेंगे उसको, विक्टिम हैं, निर्भर हैं।
निर्भर है।
मत देखिए, मेरे से अभी ठीक से बोला भी नहीं जा रहा। बेसिकली मैं।
तो अब देख रहे हैं कि क्या स्थिति है यहाँ पर दीपक शर्मा जी, इनके परिवार की, जिस तरह से लोगों की पूरी जीवन भर की जमा पूंजी फंस चुकी है, तो अब उनके सामने सवाल है कि आगे का जीवन, आगे के दिन कैसे बीतेंगे, क्योंकि जो जमा पूंजी थी वो भी गई और इंटरेस्ट की तो बात दूर की है। अब पूरा दारोमदार और इनकी उम्मीद पुलिस से है, जिनके पास की मामला गया है, मामले में एफआईआर दर्ज हुई है, कि कहीं से भी अंबर दलाल को खोजें और उनके ज़रिए जहाँ भी पैसे उन्होंने निवेश किया है, क्योंकि वो कहते थे कि वो कमोडिटीज़ में लगा रहे हैं तो पैसे कहीं ना कहीं लगे होंगे, उन बैंक अकाउंट से या फिर उन कमोडिटीज़ से करके इनके पैसे जो हैं वो रिटर्न करवाएं, क्योंकि ये मेहनत की कमाई है। ठीक है कि ज़्यादा पैसे के लालच में लोगों ने थोड़ा उसमें निवेश किया है, लेकिन अ, सभी की जो उम्मीद थी कि जो पैसे हैं, जमा पूंजी है, वो उसमें निवेश रहेगा, पैसे ज़्यादा आएंगे तो जीवन चलेगा। और वो जीवन चलाने की जो उम्मीद थी, जो भरोसा था, जिसके ऊपर भरोसा करके जिसके ज़रिए लोगों ने निवेश किया था, वही भरोसा तोड़कर चला गया है। अभी कहाँ है कुछ पता नहीं है। चौदह तारीख को लापता हो गया, आज बीस तारीख हो चुकी है, लेकिन उसका अभी तक कुछ पता नहीं है। पुलिस कह रही है कि वो तहकीकात कर रही है। मुंबई से कैमरामैन उदय के साथ सुनील सिंह, NDTV इंडिया के लिए।